थारा जून को निर्जला एकादसी है सारी एकादसियों में स्रेष्ट निर्जला एकादसी है और बहुत कठोर ब्रत होता है मतलब 24 घंटे एक बूंद बिना पानी पिये इस ब्रत को किया जाता है और जेष्ट का महीना ग्रिस मरीतूब आप खुद सोच सकते हैं कि जो लोग निर्जला एकादसी का बृत करते हैं वो लोग कितने तपस्वी होते हैं और कितने भगवत भक्त होते हैं कितने भगवत पारायंड होते हैं क्योंकि चार घंटे बिना पानी के चलना मुश्किल हो जाता है और जो चौबिस घंटे बिना पानी के रहते हैं उनको भगवान ही चलाते हैं वो अपने बल से नहीं चल सकते 22 जून को जेश्ठ महिने की पूर्णे माति थी है जै माबिन दिवासनी चली अपनी चर्चा की शुरुआत करते हुए सबसे पहले हम बात करेंगे मेश राशे की जून के महिने में मेश राशी वालों की किस्मत सेहत कैसी रहेगी कब इनको अपने खानपान और सेहत का ज़्यादा ध्यान रखना होगा आए जान लेते हैं अगर मेश राशी का ग्रह गोचर देखा जाये जून के महिने के लिए तो इस्थिती ये है कि आपके बारवे भाव में राहू और आपके दूटिय भाव में बुध, शुक्र, ब्रहस्पती और सूरिक की इस्थिती महिने के सुरुआत में रहेगी लगने इस मंगल की इस्थिती चुकी लगन में हो जाएगी इसलिए मेश राशी बालों को सेहत का सांथ मिलेगा अर्थात बिमारियों से नहीं जूजना पड़ेगा, स्वास थच्चा रहेगा, मन प्रसन रहेगा और हाँ, एक बात तो कहना चाहता हूँ, ये एकादस भाव का सनी आपको पुरानी बिमारियों से राहत दिलाएगा और खास करके यदि आपको इस्पेंडिलाइटिस, सर्वाइकल की प्राबलम है, तो निश्चित मानिये कि छोटे से उपचार से भी आपको राहत मिलेगी सनी नसों का रोग देता भी है और समाप्ट भी करता है सनी आपको पुराने रोगों से आराम दिलाएगा और सरीर में दवाएं अगर असर नहीं कर रही थी तो वो भी करने लगेंगी इस समय ग्रहों के प्रभाव के कारण आप अपनी सेहत को ले करके जागरूख हो जाएगे मानसिक और सारीरिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे लेकिन एक बात कहना चाहूँगा कि राहू आपके ब्याइभाव में है अगर आपने अपना खान पान दूसित किया खास करके अगर आपने तामसी भोजन ज्यादा करने की कोशिस किया तो स्वस्थ बिगड़ सकता है तब ये मत कहिएगा पंडी जी ने कहा था कि जून का महिना तो बहुत अच्छा होगा खराब क्यों हो गया अगर आप तामसी भोजन करेंगे अगर आप मानसाहार करेंगे अगर आप ज्यादा देर समझ से बना हुआ भोजन करेंगे तो स्वाहत में गिराव अटाएगी, राहू अपना परभाव दिखाएगा और पेट में तकलीफ हो सकती है, राहू के कारण आपको मांसित तनाव भी हो सकता है और खुद पर ज्यादा दबाव अगर डालेंगे, तो ब्लेड प्रेसर की भी समस्या हो सकती है इसलिए चिंता बिल्कुल न करें, अगर कोई कारे है तो उसका चिंतन करें, चिंता बिल्कुल न करें महिने के आखिरी दो हफ्तों में जब सूरिका ट्रांजिट बढ़ लेगा, तो आपको थोड़ा आराम और मिलेगा उपाय आपके लिए ये है कि महिने में एक बार किसी भी धर्मस्थान में कद्दू दान करें और नित्य हनुवान चालीसा का दस बार पाट करें जरुरत मंद लोगों को फल और दवाईयां दान करें कबूत्रों के लिए सब्तधान डालें और नित्य प्रात्य का अलस्नान करके सूर्य को अर्ग दें और हो सके तो 24 बार गायत्री बंत्र का जब जरूर करें अपने माथे पर सिंदूर का दिलग जरूर लगाएं जैमाबिन दिवासनिक